राज का मुद्दा देख रहे हैं आप साथ आपके मैं हूँ अर्पितार्या सबसे पहले बड़ी खबर आप तक पहुचाते इस वक्त की बड़ी खबर कोरोना वैक्सीन से जड़ी हुई केंदर सरकार की और सिस्तमाल की मन्जूरी मिलने के बात से ही दो कोरोना वैक्सीन लग लखा जा रहा है, ड्राइरन हो रहा है तो दूसरी ओर कई विपक्षी नेता देश में तयार कोरोना वैक्सीन पर सवाल उठा रहे हैं यूपी के 75 शहरों में एक साथ ड्राइरन की तयारियां पूरी हो चुकी है इस ड्राइरन में वैक्सीन लगाने के हर प्रक्रिया की मौक्ट्रिल की जाएगी लेकिन अखलेश शादोश, अचितरोर, मिलित देवडा और कई दूसरे नेताओं ने वैक्सीन के मुद्दे पर केंदर सरकार को निशाने पर लिया इन सब के बीच को वैक्सीन बनाने वाली कमपनी भारत बायटेक के CMD डॉक्टर कृष्णा एला भी सामने आए और दावा किया कि उनकी वैक्सीन हर मापदंड पर खरी है उसके बारे में भ्राम फैलाकर लोगों को डराए जा रहा है क्रिष्णा आइला ने कहा कि भारत ये कमपनी की वैक्सीन होने की वज़़ेस से ही को वैक्सीन को निशाना बनाया जा रहा है तो ये दो तस्वीरे देखिए एक तरह वैक्सीन की तैयारिया हो रही है कि वैक्सीन जब पहुचती है टीका करण की जो प्रक्रिया है वो शुरू होगी तो उसकी तैयारी पहले से कर ले जाए ड्रायरण हो रहा है जगे जगे लेकिन वहीं दूसरे तरह देखिए आप वैक क्षिश से इन दिल्ली से इस में आमिस सिंग से हमारे साथ होगे और दीपक का रुक्क्र यतने हैं धिक आप कहां पर मौझूद हैं ज़रा Keys फीर अगर दिखा पाएं और और किसी शयाद आप करना चाहारे हैं। इस वक्त मैं गाजियाबाद के नहरुनगर में हूँ नहरुनगर के ये शोदा अस्पताल में जो ट्रीटमेंट होगा वो मैं दिखाऊंगा यहां पर क्वाकि ड्रायरन की तैयारिया यहां पर हैं और आप देख सकते हैं यहां का जो यह रूम है यह वेटिंग रूम है और सा आना चाहूंगा जो वेक्सिनेटर होगा उसे यहां पर लाए जाएगा और यहां पर आधार कार्ड और आईडी वेरिफेक्शन के साथ साथ यह सारी चीज़ें प्रोसीजर होगा सर थोड़सा मैं पूछने चाहूँगा आपने यहां पर किस तरह से करेंगी यहां जो भी पूंसे है जो पर यहां टॉप्स अब यहां जाएंगे जो ड्राइररन की तैयारिया हैे किस तरह से आप लोगों कि तैयारियां थो बस्ट कि आ इसिकली यह हैं यहां यहां दो कट्राइज कि हैं पेशन के दो बैचिसे को एक 25 डैच का दो दो बैच होंगे पहले पेशेंट हमारे यहां वेटिंग हॉल में आएंगे उसके बाद वो अंदर रंटी करेंगे उनका मोबाइल नमर लिया आगा आईडी ली जाएगा अधाकार कि उनको उसके में मोबाइल पर मैसेज किया जाएगा उसके बाद वो इस रूम में आके वैक्सिनेशन होगा उनका प्र दो रूम है तो फिर अगर कोई एडबहासर किसी को रियक्षन ब continued कैसा भी होता है तो हमारे पास अब्जरवेशन रूम यह operation लोग वे संबसा अब इसक्के लिएगा उनका पर उसके वाइटनस लिये जाएंगे, बीपी, पॉस वगारा सब चेक किया जाएगा, सब चेक किया जाएगा, पहले उसको तसली कर ली जाएगी कि उसको और बुखार तो नहीं है या फर्दा कुछ चीज तो नहीं है, उसके बाद सिश्टर यहां पर हमारे ट्रेंड होती है, तो हमारा आगे observation room में आगे में लिखाएतों, observation room भी मैं अर्पिता एक बार दिखा दूँँ अपने दर्श्टों को कि यहां पर यहां पर वेटिंग एरिया है, बेसिकले यहां पर पहले जो रेक्सिनेशन हो जाएगा, उसके बाद पेशेंट को यहां पर हम लोग फड़ा आप एन आप के लिए उसको वेट कराएंगे, वो यहां पर आप एन आप एन आप करने के बाद, जब उसके कोई कंप्लेंट नहीं होगी, फ़रतर उसके वाइटल चेक होंगे, बीपी हो जाएगा, फिर वो यहां से हमारा एक्जट हो जाएगे, अगर फ़रतर उस अब्जर्वेशन वाड है, तो यहां पर हम उसको वाइटर से वगारा पूरा चेक करके, मॉलिटर करके, जब पेशेंट को कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक रहेगा, तब हम उसको आगे फ़रतर भी बेज़ेंगे, विल्कुल, डॉक्टर अभी मानी जोहरी है, यहां पर य अजीव, लखनो में क्या खास तयारियां? पहले उसका रजिस्टेशन किया जाएगा, और फिर जो वैक्शिनेशन एरिया है, वो दूसरी जगह पर बनाया गया है, क्योंकि यह कुरोना की बीमारी है, तो ऐसे में सोचल डिस्टेंसिंग का भी पूरा ख्याल लखा गया, दूसरे और जो वैक्शिनेशन का जो कराया जाएगा, और यहां पर अलग अलग जो कैम्प लगाया गया है, आप देख रहे हैं कि हाला की यूपी में दस से बारा के बीच वैक्शिनेशन का ड्राइरन होना है, उस दौरान आप देख सकते हैं कि कई बूत बनाएगे, और यहां पर सबसे पहले जो पेसेंट पह लगने के बाद आप देख सकते हैं कि इस वेटिंग हाल में वहां पर वेट कराया जाएगा और अगर देखा जाएगा कि कोई दिक्कत उसे नहीं हो रही है, तब ही उसे आगे बढ़ाया जाएगा, ऐसे में अगर पेसेंट को कोई शिकायत होती है, तो यहां पर जो डॉक् से तिस बीच जुड़ चुके है, नौइडा से, अमेद आप जहां पर मौजूद जरा वहां से तर्यारों की तस्वीरे दिखाएगे, जी अर्पीता मैं आपको सबसे पहले यहां की तस्वीरे दिखा देता हूँ, गौतम बुद्नगर्स जिला समेथ, यूपी के कई जिलो यहां पर पहुँचेंगा, वैक्सिनेशन लेने के लिए, और उसके बाद इस वेटिंग रूम के बाद यहां पर उनका रिजिस्ट्रेशन कराएगा, यहां पर तस्वीरों में आप देख सकते हैं, जो स्वास्त कर्मी है, जो था पर तयारिया कर रह आएगे एक तरफ वेटिंग हॉल होगा दूसरे तरफ अब्जिवेशन सेंटर होगा सबसे पहले मैं आपको बताता हूं यहाँ पर जो लोग है वह यहाँ पर रेजिस्ट्रेशन कराएंगे रेजिस्ट्रेशन कराने के बाद इस कमरे में आएंगे जो कि यहाँ पर आप यहां पर आप देख सकते हैं वी वन कमरा और वी थ्री कमरा दो कमरे ऐसे हैं जहां पर वैक्सिनेशन दिया जाएगा यहां पर पूरी तैयारी कर ली गई है देखे वैक्सिनेशन के इसमें रखा जाता है सिरिंज वगरा यहां पर है यहां पर आप देख सकते हैं तस्वीरों सबसे पहले मैम कैसे वैक्सिनेशन करेंगी क्या है प्रोसेस प्रोसेस है कि तीन कोपिस बनी हुए है जो आएंगे बैनिफिस्टेस की परस तो पहले एंट्री और फिर उसके बाद यहां पर रिजिस्ट्रेशन काउंटर पर एक हमारे पास तो वहां पर उनको एक आईडी ले के लिए उनको हम आदी घंटी के लिए बाहर र एक्सिनेशन दिया जाएगा लोगों को और यहां पर प्र ऑपच्वीरों में आप देख सकते हैं कि यहां पर और यह ऑबज़वेशन से रहे आप और यह और वेशन सेंटर का और किसी भी मरीज को कोई दिक्कत होती है तो उसके बाद अरपीता यहां पर जो आप देख सकते हैं कि एएफटाई मैनेजमेंट कुछे यहां पर बनाया गया है इएफटाई मैनेज मेंनेश्मन्ट नुम से कोई भरकिश Ik देख रहे हैं कि ड्राइरन के लिए कितने तयार हो रहे हैं जगे जगे तयारियां चल रही है वहीं विपक्ष जो है वो अलग एंगल दे रहा है अखले शादो तो कहरें भाई यह बीजेपी की वैक्सीन अम मैं तो नहीं लगवा रहा हूं अर्पिता एक बहुत बड़ी विडमना है देश की की दो वैक्सीन देश में तयार हुई और ये महनत दिन रात की वैग्यानिकों की डॉक्टर्स की एक्सपर्स की महनत करके वैक्सीन तयार किया और जिस पर भरोसा देश के लाखों करोडों लोगों को होना चाहिए जब सरका एक लंबा प्रोसेस करती है कंपणियां लंबा प्रोसेस करती है इसके बाद सरकारी जो संस्ता है गो डीसी जी आई गो इसको अप्रूल देती है इतनी चान बीन के बाद तमाम डॉक्मेंट्स पड़ता ले जाते हैं लेकिन कॉंग्रस की तरफ से अखलेश यादों की कि कई लोगों की जान गई कई लोग जो अस्पतालों में भरती हैं और ऐसे में जो बेसबरी से लोग इंतजार कर रहे थे वैक्सीन का कि वैक्सीन देश में उपलब्द हो जैसा कि कई देशों में भी लगने भी शुरू हो गई है भारत में अभी इसकी तारीख होनी बाकी है सरकार की तरफ से लेकिन जब दो-तीन दिन पहले इसकी अप्रूगल मिली लेकिन अब तमाम जो राजनीतिक दलों की तरफ से जब ये सवाल खड़ा किया जाता है तो कहीं कहीं उसके गुडवत्ता पर कहीं दूसरे लोगों के मन में शक ना पैदा हो सरकार भी तमाम सफाई सफा civ को मेरी दे रही है कंपनी भी सफाई दे रही है और ये देखी तरफ सा करी ठीव हो और वेक्सिन लगाने वाले हेल्थ वकर्स दोनों मौझूद रहेंगे वहीं वैक्सिनेशन के ड्रायरं से पहले सिव्योगी ने अधिकारियों के साथ बैठा कर सभी व्यवस्थाओं को दुरुस्त रखने के निर्देश भी दिये हैं लोग 75 जनपदों में छेचे जगे पर अर्बन और ग्रामिन को मिला के हम लोग ड्रायरं पूना करने जा रहे हैं क्योंकि एक जगा करने से हमको पूरी जानकारी नहीं मिलती है इसलिए जितना प्रेस्टिक्शन हमने 15-20 दिन से हम करा रहे हैं उसका सही अंदाजा तब लगेगा जब पूरे प्रदेश में जिलास्पतालों पर और समुदाइक स्वास्केन पर और जहां-जहां यह तैक किया गए वहां इनको करना है तब वो ड्रायरं में जो कमिया हों होगी यह जो प्रसिक्शन में लोगने नहीं समझाएगा उसको हम देखेंगे सारा विभाग पुले स्वास्त अन सारे ऐसी डियस सारी वहां को बुला के टेनिंग और टेनर्स कराए जा रहा है कि भविश में जब हम लोग वैक्सीन के लिए प्लैन करेंगे उसके लिए हर क्या किया जाएगा कि क्या क्या गातिविदियां डूरिंग वैक्सिनेशन होगी यह प्राइटिकल करके देखा जाए वैक्सी नहीं लगेगी दीपक हमाइसाथ मौजूद है दीपक आप क्योंकि सेंटर में हैं जहां पर यह ठीका करें प्रक्रिया का एक तरीकी से कहें तो समर्चने के लिए क्या इस तरीके से प्रक्रिया को अपनाए गया है कि देखे आर्पिता सबसे एहम जानकारी जो आपी तक हम दे रहे थे यहां पर जो मेडिकल सुप्रेंड है संगीता जी वो उनसे में सीधे सारी जानकारी तो मैं फोड़ा हमें समझाए यह ब्रीब तरी यहां पर इनका आइडी वेरिफिकेशन होगा अधार कार्ड वेरिफिकेशन के साथ जी यहां पर हो आएंगे फिर उनके मोबाइल पर एक SMS आएगा जनरेट किया जाएगा तो तब तक वह लोग वेट करेंगे जैसे जनरेट अनका SMS आजाएगा वो उटकर आगे वेक्सिने यह rustन कि जो यहां पर सब दयारिया चल रही है और vaccination लगने के बाद ऊनको हम लोग आधा घंता पंदरह से आधा से आधा म Bringing Call अगर कोई साइफेक्ट होता है वो बहुत रेर है तो उसके लिए हमने एफाई रूम बनाया है यह क्या यह कौन सा रूम होता है यह अगर इंजेक्शन देने पड़े हमें एमर्जंसी ड्रक्स देनी पड़ी हो सब हमारा रेंजमेंट है अगर और यहां पर लगने के बाद डॉक्टर हमारे बाद यहां पर रहेंगे उन ड्यूटी उब्जोफ करने के बाद आधा गंटा पंदर मिंट देखने के बाद फिर उनको लिए बाद की तस्वीरें आप दिखा रहे हैं कई जगाओं पर उतरप्रदेश सरकार की कैसी तया बर अबपारी हैं वोगाने ओद बता दो तरथ प्रदेश सरकार ने विञयापन जारीकार के लिए लोगों को रजिस्ट्रेशन कराने की दिए विजयापन न की दिए क्या जल्द वेक्सिनेशन आदीपार करात से लेकर मन्रे का जॉब कार्ट भी मानने होगा अमेरिद, आप जहां पर मौझूद हैं, जारह वहाँ तैयारियां दिखाईए आगर वैक्सिनेशन से किसी प्रकार की दिक्कत होती है तो उसके लिए क्या इंतलाम किये गए lip जी यहां बिल्कुल वैक्सिनेशन से अगर किसी भी प्रकार से दिक्कत होती है तो उसी कमरे में एई एफ़ाई कमरे में इस वक्त में मौझूद हूँ अगर किसी को भी वैक्सिनेशन से दिक्कत होगी तो उसे सीधे यहां पर लाया जाएगा मैं यहां पर देखिए सारे एक सो इन्टी बात करते हैं सार अगर किसी को ख़र दिक्कात होगी बेक्सिनेशन के बाद तो कैसे आप स्टेबिल कर ओगे क्या कश्रिक और का अब म 같습니다 करेंगे उसको देंगे और सोगी में हम हम जो भी दिखाने को ने बोलूँगा हम इसको पेशेंट्स को आरम से यहां पर इस्टेबल करेंगे उसका ब्लड प्रेशर वगारा मॉनिटिंग करेंगे ऑक्सिजन से चुरेशन उसको मॉनिटिंग करेंगे और इंजेक्शन चीजूट पड़ेगी वह इंजेक्शन से और यहां से अगर फिर भी कोई दिक्कत होती है तो यहां से लेकर अगर को दिक्कत होती है तब कि दूर है यहां से है और मैं आपको एक बार और तस्वीर है यहां पर दिखाना तेखिए यह OPD कम रहा है यह entry point है और यहां पर सीधे लिग दिया गया है यहां पर पोस्टर है COVID-19 का करन अस्थल देखिए यहां पर लिखा हुआ है अरपिता और उसके बाद यहां से जो लोग हैं वो एंटर करेंगे सबसे पहला जो काम है वो इस वेटिंग हॉल में वेट करेंगे और जिस तरीके से उनका समय आता है वो जो चैर आप देख सकते हैं उहां पर वो अपना registration कराएंगे जी ठीक है रवी रहे साथ माफ किजा अमित रहे आप साथ